जय हिंद। देखिए, यूक्रेन में जो अभी घमासान चल रहा है, इसमें यह चीज समझना है कि रूस किसके साथ है। ये रहा यूक्रेन। अब यूक्रेन पहले तो यूएसएसआर का ही हिस्सा था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में यूक्रेन टूट गया। यूक्रेन में चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना हुआ था, जो अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। यूक्रेन की राजधानी कीव है। यूक्रेन जो है यहाँ पर एक घास का मैदान पाया जाता है, जिसे स्टेपी घास के मैदान के नाम से जाना जाता है। यूक्रेन जो है ये यहाँ पर, अब देखिए, यूक्रेन यूरोपीय यूनियन के साथ मिलता गया, रूस चुपचाप रहा यूरोपीय यूनियन के साथ, लेकिन अभी क्या है कि ये यूरोपीय, ये नाटो का सदस्य बनने जा रहा है। नाटो उनतीस के जगह तीस देशों का एक सैनिक संगठन हो गया है। इनका कहना है कि कोई हम तीसों पे मारेगा तो हम तीसों मिलके मारेंगे। तो अब बताइए, अगर यूक्रेन जो है ये नाटो का सदस्य बन जाएगा तो कल को इसके रूस से युद्ध हो जाएंगे। इसलिए रूस के लिए अभी करो या मरो की स्थिति हो गई है। अब रूस को अमेरिका धमका रहा है। रूस जो है इस यूक्रेन बॉर्डर पे एक लाख सैनिक तैनात कर रखा है, जबकि इसकी यूक्रेन के पास टोटल ढाई लाख की फौज ही है और वो ऑलरेडी एक लाख पहुंचा चुका है यहाँ पर। और रू, रूस हर हाल में पावरफुल है। जो बाइडन जो है वो रूस को धमकी दे चुके हैं। इनका कहना है कि अगर रूस ऐसा करता है तो उसके ऊपर आर्थिक सैंक्शन लगा दिए जाएंगे। हालांकि इस खबर से ही रूस की अर्थव्यवस्था में काफ़ी गिरावट आई है। उसके जो शेयर बाजार है, स्टॉक एक्सचेंज, वो चालीस परसेंट गिर गया। लेकिन यूरोप जैसे इतने बड़े मार्केट कैप्चर को देखकर ये एक तरह से कहिए तो बाइडेन इतना बड़ा रिस्क ले सकते हैं। दूसरा क्या है, यूक्रेन में रूस जो है अपनी सेना बेलारूस में घुसा रहा है, कह रहा है कि हम यहाँ सैन्य अभ्यास करेंगे। वो बेलारूस में इधर अपनी पूरी फौज लगा देगा, कह देगा कि भैया हम सैन्य अभ्यास करना चाह रहे हैं, और इधर ऑलरेडी सेना लगा चुका है और यहाँ नौसेना लगा चुका है। तुरंत यहाँ से इसको काट देगा और ये वापस यूएसएसआर बना लेगा। और भारत के लिए तो अच्छा है, अगर ये वापस यूएसएसआर बन गया, रूस वापस ये यूएसएसआर बन गया तो हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि पर भारत भी पहले जाके फिर हम लोग अखंड भारत हो सकते थे। हम लोग कटक से शुरू होकर अटक तक जाते थे, म्यांमार से हमारा शासन वहां तक रहता था, तो हम लोग भी हो जाएंगे। इसमें मेरा चाचा परेशान होगा, इमरान खान। तो देखना क्या है कि कौन किधर है, आपके हिसाब से क्या सही लगता है इसमें कि हमें किसका साथ देना चाहिए। हालांकि भारत को इसमें न्यूट्रल स्टैंड रहना चाहिए। क्यों न्यूट्रल स्टैंड रहना चाहिए? इसलिए न्यूट्रल स्टैंड रहना चाहिए क्योंकि अमेरिका ससुरा किसी का नहीं है, ये किसी का भी फेवर नहीं करता। याद कीजिए, ये वही अमेरिका है जो भारत के ऊपर उन्नीस सौ इकहत्तर में अपना सातवां परमाणु बम लेके आया था और भारत के ऊपर हमला करने के लिए। उस समय रूस ने हमें बचाया था। नहीं भूलना चाहिए कि रूस हमारा हमेशा साथ दिया है। अमेरिका की दुश्मनी खतरनाक होती है, लेकिन दोस्ती बेहद ही खतरनाक होती है। ये किसी के नहीं है सब, ये यूरोप और अमेरिका वाले, यूरोप और अमेरिका को छोड़ के ये है ही नहीं है। ये नफरत की नज़र से एशिया वालों को देखते हैं, नफरत की नज़र से ये अफ्रीका वालों को देखते हैं। ये एशिया और अफ्रीका को खा जाना चाहते हैं। दक्षिणी अमेरिका में इनका जमता नहीं है। ये एक साथ इनका कल्चर, इनका रिलीजन, इनकी कलर ये मैच कर जाती है यूरोप वालों से, इसलिए ये इनसे मैच करते हैं। आप देखिए, अरब में पूरा बवाल फंसा के रखा है। तालिबान को किसने पैदा किया था? आखिर जब रूस अफगानिस्तान में घुसा था तो रूस को भगाने के लिए तालिबान किसने खड़ा किया? अमेरिका ने। आज भी आतंकवादियों के पास, हम जितना हम लोग भुक्त भोगी होते हैं आतंकवादियों के, लेकिन आतंकवादियों के पास हथियार कहाँ के आते हैं? या तो वो अमेरिका के मेड रहेंगे या तो फिर रूस के रहेंगे। तो इनके चक्कर में हम लोग क्यों भुगतेंगे? हम लोग को इसे साइलेंटली देखते रहना चाहिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। रूस समझे, रूस अच्छा समझ सकता है। हालांकि जो बाइडन अब ऑलरेडी अफगानिस्तान गंवा चुके हैं, इनकी बात चाइना मान नहीं रहा है, और अगर यूक्रेन भी गया ना तो फिर जो बाइडन की तो पूरी फजीहत हो जाएगी अच्छे से। इसलिए हम लोग को अभी इसमें साइलेंट बना के रखते रहना है, जो ही वही ज़्यादा हमारे लिए सही रहेगा।